Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Mars कॉस्मेटिक के फाउंडेशन का रिव्यू। फिलहाल अभी मैंने कोई मेकअप नहीं कर रखा है, मैंने सिर्फ फेस वॉश किया है। मैंने फेस वॉश किया और कैमरा ऑन करके आपके सामने आकर बैठ गई हूँ और आज इसी से मैं अपना मेकअप करूँगी। ये कैसी कवरेज देता है या किस टाइप की स्किन के लिए ज़्यादा अच्छा रहता है, वो सब आपको क्लियर हो जाएगा कि पैकेजिंग और Insight कॉस्मेटिक की पैकेजिंग आपस में काफ़ी हद तक मिलती जुलती हैं। मैंने फ़िलहाल में ही आप सबके साथ Insight कॉस्मेटिक के फाउंडेशन का रिव्यू शेयर किया था। वो फाउंडेशन मुझे काफ़ी पसंद आया था, मैंने उसे भी फर्स्ट टाइम यूज़ किया था, मुझे काफ़ी पसंद आया था क्योंकि एक बीबी क्रीम जैसी कवरेज भी वो देता था और ऑक्सीडाइज नहीं होता था। आ, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का ऑक्सीडाइज तो देखिए हर एक फाउंडेशन होता है, बहुत थोड़ा, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं। मतलब प्राइस के अकॉर्डिंग ही मैं यहाँ बात कर रही हूँ क्योंकि हमें ऐसा लगता है ना, हमारी मेंटेलिटी होती है कि ये सस्ता है तो मतलब ये उतना अच्छा नहीं होगा, बट उसके साथ ऐसा नहीं था, वो सस्ता है और अच्छा भी है। आज हम बात करेंगे इस Mars फाउंडेशन की कि ये फाउंडेशन कैसा है। इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि ये आपको मीडियम टू फुल कवरेज देता है, तो ये कैसी कवरेज देता है, किस टाइप की स्किन के लिए अच्छा रहेगा, वो सब चीज़ें अभी हम क्लियर करेंगे। उससे पहले आप इसकी पैकेजिंग वगैरह देख लीजिए, then उसके बाद मैं आपको इसे अप्लाई भी करके दिखाती हूँ। सो गाइज़, ये है Mars कॉस्मेटिक का फाउंडेशन। ये आपको मीडियम टू फुल कवरेज देता है, सॉफ्ट मैट फिनिश देता है, सिलिकॉन फ्री है, लॉन्ग लास्टिंग फाउंडेशन है। क्वांटिटी की अगर मैं इसकी बात करूं तो 30 ml इसकी क्वांटिटी है एंड अगर प्राइस की बात करूं तो ओनली 150 रुपीज़ इसका प्राइस है, एमआरपी इसका 150 है। और अगर शेड की बात करूं तो इसमें जो शेड मैंने अपने लिए ऑर्डर किया है वो है 120। ये आपको मीडियम टू फुल कवरेज देता है। तो इस तरीके की ड्रॉपर पैकेजिंग में आपको मिल जाएगा। सेम Insight कॉस्मेटिक का फाउंडेशन है, वो भी इसी तरीके की पैकेजिंग में आता है। Insight का रिव्यू तो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, तो चलिए अब फटाफट से इस Mars कॉस्मेटिक के फाउंडेशन को भी मैं आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ कि आपको कैसी कवरेज देगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैंने कोई मेकअप नहीं कर रखा है, मैंने फेस वॉश किया और डायरेक्ट वीडियो बनाने के लिए बैठ गई। इसके साथ ही मुझे मेकअप करना था तो मुझे लगा वीडियो बनाते बनाते ही मेकअप कर लेते हैं और साथ ही साथ इस फाउंडेशन का रिव्यू और इसकी कवरेज वगैरह भी आपके साथ शेयर हो जाएगी। तो फाउंडेशन लगाने से पहले जो भी हमारे स्टेप होते हैं तो अब फटाफट से पहले हम उन्हें कर लेते हैं। तो फेस वॉश के बाद जो हमारा सबसे पहला स्टेप होता है वो होता है टोनिंग। सबसे पहले टोनर लगाना है हमको, तो ये है goodvibes का विटामिन सी टोनर। काफ़ी अच्छा टोनर है। विटामिन सी वैसे भी हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। टोनर के ज़रिए भी विटामिन सी आप अपनी स्किन को दे सकते हो। मुझे ये टोनर काफ़ी पसंद आया है। टोनर अगर आप चाहो तो कॉटन पैड की हेल्प से भी लगा सकते हो, बट मुझे इस तरीके से डायरेक्टली लगाना ही पसंद है क्योंकि इससे क्या होता है, हमारा प्रोडक्ट बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता है।
जो भी आपने स्प्रे किया है वो आपके फेस पे ही है। देन फिंगर की हेल्प से आप उसको अच्छे से फैला दो, क्योंकि ये वाटर बेस्ड होते हैं तो फटाफट से ये इजीली एब्जॉर्ब हो जाते हैं और आप देख ही सकते हो ये बहुत इजीली एब्जॉर्ब हो चुका है। टोनर मेरा अच्छी तरीके से सूख चुका है, तो अब मैं लगाऊंगी सीरम। ये है पॉन्ड्स का गोल्ड ब्यूटी सीरम। इसका रिव्यू भी मैंने आपके साथ शेयर किया था और ये सीरम मुझे बहुत पसंद आया है। ख़ास तौर ये जो आजकल का मौसम है इसमें मुझे ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। पता है क्यों? ना ही ये बिल्कुल वाटर बेस्ड है और ना ही ये ऑयल बेस्ड है। तो जिस हिसाब से मेरी कॉम्बिनेशन स्किन है ना, तो मेरी स्किन के अकॉर्डिंग ये बहुत अच्छा बैठ रहा है। और अब मैं मेकअप से पहले जब इसे अप्लाई करूँगी ना, तो ये मेरी स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज भी कर देगा। तो जैसे अगर मेरी कॉम्बिनेशन स्किन है तो मुझे अलग से मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस सीरम के बाद। आ, तो काफ़ी अच्छा सीरम है ड्राई स्किन वालों के लिए, तो ये बहुत अच्छा रहेगा। काफ़ी अच्छा सीरम है, आप इसे ट्राई कर सकते हो। आगे विंटर्स में तो ये हर टाइप की स्किन पे बहुत अच्छा सूट कर जाएगा, क्योंकि ये स्किन को बहुत अच्छी तरीके से ना हाइड्रेट करता है। जब आप मेकअप से पहले इसे लगाओगे, जैसा कि मैं अभी लगा रही हूँ, तो ये आपकी स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट भी कर देगा और आपकी स्किन को ना ग्लोइंग भी बना देगा। तो काफ़ी अच्छा वाला सीरम है, आप इसे ट्राई करके देखना। मुझे काफ़ी पसंद आया ये वाला सीरम। मैंने सीरम को अच्छे से अपनी स्किन में एब्जॉर्ब कर दिया है, तो अब मुझे कोई मॉइस्चराइज़र लगाने की अलग से ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी मेरी स्किन इस सीरम से अच्छे से मॉइस्चराइज हो चुकी है। और अगर आप ड्राई स्किन वाले हो तो आप अलग से मॉइस्चराइज़र लगा सकते हो, नहीं तो अगर आप मेरी तरह कॉम्बिनेशन स्किन वाले हो, नॉर्मल स्किन वाले हो, तो आपको अलग से मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मुझे नहीं पड़ रही है आ, क्योंकि अभी इतनी ज़्यादा सर्दी भी नहीं है, ठंड नहीं है कि बहुत ज़्यादा ठंड है, स्किन ड्राई हो रही है, तो आजकल के अकॉर्डिंग बिल्कुल सेट है। सीरम लगाने के बाद अब हमें लगाना है प्राइमर, और मैं यूज़ कर रही हूँ blueheaven का प्राइमर। ये सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है, तो हर टाइप के स्किन पे बहुत अच्छे से सूट कर जाता है। प्राइमर लगाने से जितने भी हमारे ओपन पोर्स होते हैं ना, वो फिल हो जाते हैं और साथ ही साथ हमारा जो बेस है वो बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाता है। और इसके ऊपर जब आप फाउंडेशन वगैरह जो भी मेकअप लगाते हो ना, बहुत अच्छी तरीके से प्रोडक्ट ब्लेंड होते हैं। तो स्किन का प्रेप होना ज़रूरी है बहुत अच्छी तरीके से, और फाउंडेशन से पहले प्राइमर लगाना कभी भी मत भूलिएगा, कभी स्किप मत किया करो यार, क्योंकि प्राइमर आपकी स्किन को मेकअप से सेव करता है। मतलब प्राइमर लगाने से क्या हो गया, अब हमारी स्किन के और हमारे मेकअप के बीच में एक लेयर बन चुकी है। तो जब अब मैं इसके ऊपर फाउंडेशन लगाऊंगी, कुछ भी और लगाऊंगी ना, तो वो डायरेक्ट मेरी स्किन तक नहीं पहुँचेगा। जब कोई भी चीज़ डायरेक्ट हमारी स्किन तक नहीं पहुँचेगी तो हमारी स्किन सेफ रहेगी। अगर आप डायरेक्ट लगाओगे तो आपको पिंपल्स वगैरह की प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। तो प्राइमर मैंने अच्छी तरीके से लगा लिया है। मेरा बेस बहुत ज़्यादा स्मूथ, बहुत ज़्यादा स्मूथ है। एक तो वो पॉन्ड्स का जो सीरम है उसकी वजह से, देन ये जो blueheaven का सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है ये भी काफ़ी अच्छा है। अब मेरी स्किन बिल्कुल रेडी है फाउंडेशन को अप्लाई करने के लिए, तो अब इस फाउंडेशन को अप्लाई कर लेते हैं। क्योंकि लिक्विड फाउंडेशन है तो एक बार लगाने से पहले ना इसे अच्छी तरीके से आपको शेक कर लेना चाहिए। तो अच्छे से शेक करने के बाद, और ये इस तरीके के ड्रॉपर में तो आता है, बट जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक है, तो आप देख ही सकते हो कि ये ड्रॉपर में इस तरीके से नहीं निकल के आ रहा है। ये देखिए, मैंने इसको लिया है जैसे हम ड्रॉपर में लेते हैं, बट इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक है। ये देखिए, अभी भी ये निकल के नहीं आ रहा है। तो अब मैं इसे कुछ इस तरीके से ले लूँगी अपने हाथ पे, क्योंकि ड्रॉपर से ये नहीं निकल के आया है। तो ये मुझे इसकी बिल्कुल भी एक अच्छी बात नहीं लगी है। मैंने जब Insight का फाउंडेशन आपके साथ शेयर किया था तो मैंने आ, आपको दिखाया था कि उसमें वो ड्रॉपर अच्छा काम कर रहा था। जस्ट because थोड़ा सा थिक है तो ये ड्रॉपर के साथ नहीं निकला है, इसे मुझे इस तरीके से निकालना पड़ा है। फटाफट से डॉट डॉट करके मैं इसे लगा लूँगी। एंड अगर शेड की मैं बात करूँ तो वो अभी अच्छे से ब्लेंड करने पे ही पता लगेगा, क्योंकि मैंने भी इससे पहले इसका यूज़ नहीं किया है। Insight वाले को तो मैंने ट्राई किया था पूरे दिन के लिए और उसके अकॉर्डिंग मैंने उसका रिव्यू शेयर किया था, बट मैंने ना इससे नहीं ट्राई किया था, मैंने इसे बिल्कुल भी ट्राई नहीं किया था। शेड कैसा जाएगा मुझे वो भी नहीं मालूम, तो देखते हैं शेड कैसा जाता है कैसा नहीं जाता। तो अभी मैंने एक बार के लिए इतना प्रोडक्ट लगा लिया है। तो अब मैं पता क्या करूँगी, अपनी एक साइड पे ब्रश से और एक साइड पे ना ब्यूटी ब्लेंडर से मैं इसे ब्लेंड करूँगी, ताकि ये भी पता लग जाएगा कि ये ब्रश से अच्छी कवरेज देगा या ब्यूटी ब्लेंडर से। तो अब हाफ साइड पे इसको मैं ब्रश से ब्लेंड करूँगी। मैं यहाँ राइट साइड पे इसे ब्रश से ब्लेंड करूँगी, क्योंकि मेरी स्किन को मैंने बहुत अच्छे से प्रेप कर लिया था, बिल्कुल स्मूथ हो रही थी मेरी स्किन, तो ये अच्छी तरीके से जो है ब्लेंड हो रहा है। लेकिन अगर आप अपनी स्किन को अच्छे से प्रेप नहीं करोगे ना तो ये मुझे लग रहा है कि अच्छे से ब्लेंड नहीं होगा, क्योंकि थोड़ा सा थोड़ा सा ये थिक है। तो जब आप इस तरीके के फाउंडेशन लगाते हो जिनकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक होती है ना, तो आपको अपनी स्किन को अच्छे से प्रेप कर लेना चाहिए, ताकि आपका जो प्रोडक्ट है ना, जैसे अब ये फाउंडेशन है, देखिए अब अच्छी तरीके से ब्लेंड हो रहा है, और अगर डायरेक्ट लगाती तो शायद ये इतनी अच्छी तरीके से नहीं होता, क्योंकि इसको ब्लेंड करने के लिए मुझे आ, मतलब थोड़ा प्रेशर देना पड़ रहा है, और Insight वाले के साथ ऐसी दिक्कत मुझे नहीं आई थी। अगर शेड की मैं बात करूं तो अभी ये मुझे आ, थोड़ा सा लाइटर लग रहा है, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी ये कुछ ही देर में ऑक्सीडाइज हो जाएगा और मेरी स्किन के अकॉर्डिंग ये बिल्कुल सेट बैठेगा like a B B C C cream. अब अच्छी तरीके से ब्रश से मैंने इसको ब्लेंड कर लिया है। अब मैं दूसरी साइड पे ब्यूटी ब्लेंडर से इसको ब्लेंड कर लेती हूँ, ताकि पता लगे कि ये कवरेज किससे ज़्यादा अच्छी दे रहा है।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि इस फाउंडेशन की फिनिश काफ़ी अच्छी आ रही है, मेरी स्किन काफ़ी ग्लो कर रही है। इसका एक रीज़न ये भी है क्योंकि मैंने अपने स्किन को बहुत अच्छे से प्रेप कर लिया था। जो सीरम मैंने पॉन्ड्स का अप्लाई किया था और मैंने आपको बताया था ना कि इसको लगाने के बाद जब मेकअप लगाती हूँ ना मैं, तो मेकअप काफ़ी ग्लोइंग दिखता है, तो एक तो वो भी फ़र्क पड़ रहा है। दूसरी चीज़ ये कि ये जो फाउंडेशन है ये मैट फाउंडेशन नहीं है, तो ये दो रीज़न है जिसकी वजह से आप देख सकते हो स्किन पे एक चमक आ रही है। अगर मैं बात करूँ कि ब्लेंड ये किससे ज़्यादा अच्छा हुआ है, तो ब्लेंड ये दोनों मतलब ब्रश से भी आप देख सकते हो अच्छे से हो गया है एंड ब्यूटी ब्लेंडर से भी अच्छे से हो गया है और कवरेज भी इनकी सेम ही आई है। काफ़ी अच्छा दिख रहा है ये फाउंडेशन। एंड शेड अब आप देख सकते हो, शेड मेरी स्किन के अकॉर्डिंग बिल्कुल सेट है क्योंकि इतना तो हमें चाहिए। तो फाउंडेशन अब अच्छे से मेरा ब्लेंड हो गया है, काफ़ी अच्छा लग रहा है और काफ़ी अच्छी फिनिश दे रहा है। मेरा बेस जो है काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग दिख रहा है, आप देख सकते हो कितना चमक रही है स्किन। तो अच्छा है फाउंडेशन। जब आप फाउंडेशन लगाओ ना, आपको उसके बाद एक अच्छे कॉम्पैक्ट पाउडर से उसको सेट करना है ताकि ये जो आपने फाउंडेशन लगाया ना ये सेट हो जाए, ये अपनी जगह से हिले ना। तो उसके लिए आप कोई भी पाउडर जो आप लूज़ पाउडर हो या कॉम्पैक्ट पाउडर जो भी पसंद करते हो, आपको उससे सेट कर लेना है ताकि आपका ये जो फाउंडेशन है ये लॉन्ग लास्टिंग बना रहे और आपकी जो कवरेज है वो भी अच्छी बनी रहे। तो फटाफट से इसको मैं कॉम्पैक्ट से सेट कर लूँगी ताकि मेरा ये जो बेस है ये सेट हो जाए और बिल्कुल अपनी जगह से ना हिले और मेरा ये फाउंडेशन लॉन्ग लास्टिंग बना रहे। तो यहाँ पे मैंने एक कॉम्पैक्ट से अच्छे से अपने इस फाउंडेशन को सेट कर लिया है। कॉम्पैक्ट से सेट करने के बाद आप देख ही सकते हो कवरेज काफ़ी अच्छी दिख रही है और बेस मेरा बिल्कुल सेट हो चुका है। फाउंडेशन काफ़ी अच्छा है, आप इसे एक बार ट्राई कर सकते हो, अफोर्डेबल है यार, एक बार ट्राई तो कर सकते हो, हो सकता है आपके लिए बहुत अच्छा रहे, तो ट्राई ज़रूर किया करो। इसका लिंक मैं दे दूँगी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, आपके लिए हेल्पफुल रही हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप मेरे नए हैं, मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you, thanks for watching.